एक पिक्चर आई थी केसरी, उस पिक्चर में एक बहुत ही शानदार गाना था तेरी मिट्टी। वो गाना जिन्होंने लिखा था, आज उन्हीं का एक इंटरव्यू मैं देख रहा था। गजब की बात यह है कि उन्हीं ने रिसेंटली एक पिक्चर भी लिखी है, पिक्चर के डायलॉग्स वगैरह लिखे। पिक्चर तो लिखने की स्थिति में वो थे नहीं, क्योंकि पिक्चर का नाम है Adipurush, जिसमें श्री राम की पूरी कहानी है। अब श्री राम की कहानी तो रामायण है, और रामायण जो है वो वाल्मीकि के द्वारा, तुलसीदास के द्वारा और इस तरीके से 40 अलग-अलग भाषाओं में और अलग-अलग जगहों पर पढ़ी और सुनी जाती। तो उसमें उनके लिखने का कोई काम तो था नहीं, बस उन्हें डायलॉग राइटिंग की है। उनके इंटरव्यू में सिर्फ दो टेक्निकल मिस्टेक्स मुझे समझ में आई, जिसकी वजह से मैं ये वीडियो आपके सामने लेकर आया। सबसे पहली बात तो जब उनसे पूछा गया कि जो ब्राह्मण हैं वो रावण से संबंधित नहीं होना चाहते या ब्राह्मण को नहीं, रावण को नहीं पूछना चाहते। अब इस तरीके की बात से कहीं ना कहीं जातिवाद वाली बात आ जाती है। ये ब्राह्मण स्पेसिफिक क्यों हो रहे हैं आप? रावण जो है या फिर श्री राम जो है वो सबके हैं, हर आदमी के हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है, जब उन्होंने कहा कि रावण पूजा ही नहीं जाता, कोई आदमी उससे रिलेट नहीं करना चाहता, तो मैं लिस्ट बना के रखा हूं, मैं आपको पढ़ के बताता हूं। भारत के अंदर ही 5 मुख्य मंदिर हैं रावण के, और अगर मंदिर बने तो स्वाभाविक सी बात है वहां पर पूजा होती होगी, और इसका यह मतलब है कि कोई ना कोई तो पूछता है। तो यह कहना सरासर गलत है कि कोई रावण को नहीं पूछता या रावण का सम्मान भारत में नहीं है। सबसे पहले आप देखें तो दशानन मंदिर कानपुर में है। उसके बाद आप देखें तो ग्रेटर, ग्रेटर नोएडा के अंदर बिशरख करके जो रावण का मंदिर है वो भी है। उसके बाद अगर आप देखें तो काकीनाडा आंध्र प्रदेश में भी रावण का मंदिर है। उसके बाद आप देखें तो रावण ग्राम करके विदिशा मध्य प्रदेश में रावण का मंदिर है, जिसमें रावण की सोते हुए प्रतिमा है। उसके आगे अगर आप देखें तो मंदसौर जो कि मध्य प्रदेश में है, वहां पर भी रावण की प्रतिमा है, वहां पर भी रावण का मंदिर है और पूजा की जाती है। अब इस इन 5 मंदिरों से जो अलग-अलग राज्यों में है, इसे मैंने आपको स्पष्ट कर दिया, चाहे नॉर्थ हो या साउथ, रावण की पूजा हो रही, रावण के मंदिर है। तो ये कहना कि रावण से कोई संबंधित नहीं है, ये सरासर झूठ है। भारत में आप देखें तो 40 रामायण हैं। दक्षिण में आप देखेंगे तो रावण का दहन नहीं होता, रावण को नहीं जलाया जाता, वहां पर रावण को एक अलग लाइट में देखा जाता है। कहीं पर आप देखेंगे तो रावण को अच्छा दिखाया गया है, कहीं पर राम को अच्छा दिखाया गया है। तो अलग-अलग इंटरप्रिटेशंस हैं, लेकिन आप एक पिक्चर बना के कितने लोगों की जो इमोशनल या फिर रिलीजियस फीलिंग्स है उनको हर्ट कर रहे हैं। एक बहुत बड़ी गलती जो उन्होंने कही या फिर एक गलत बात जो उन्होंने कही कि जो ब्राह्मण है वो नाराज नहीं है, अपने आप को संबोधित करके नहीं देखते रावण से, रावण से अपने आप को कनेक्ट करके नहीं देखते, तो गलत है, क्योंकि रावण बराबर ब्राह्मण भी था और राक्षस भी था। उसकी माता जो थी वो राक्षसनी थी और उनके जो पिता थे वो एक ब्राह्मण थे, वो एक ऋषि थे। और इसके साथ में अगर आप बात करें तो तीनों लोगों को जीतने वाला, देवताओं को जीतने वाला, इतनी तपस्या करने वाला, श्रीलंका में उसको तपस्वी राजा के तौर पर जाना जाता है। दूसरी एक और बड़ी बात, ये कहते हैं कि रावण को खिलजी के जैसा दिखाया गया है, तो उस पे इन्होंने कहा कि जो है वो सही दिखाया गया है, अगर खिलजी की तरह रावण को दिखाया जा रहा है तो उसमें क्या गलती है। इसके लिए एक बहुत साफ बात मैं कहूंगा कि खिलजी और रावण में जमीन आसमान का नहीं, पाताल और आकाश का फर्क है। कहां एक आप तपस्वी राजा की बात करते हैं जिसके दस सर थे, और कहां आप एक बात करते हैं अय्याश राजा की। कहां आप बात करते हैं एक नरसंहार करने वाले की, और आप उसको एकदम से रामायण जो कि सबसे ज्यादा रेवर्ड एपिक है उसके एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर से कंपेयर कर देते हैं। ये बहुत ही ज्यादा गलत और एक कंफ्यूज्ड कंपैरिजन है। अगर इस तरीके का कोई कंपैरिजन कर रहा है, इसका सीधा मतलब यह है कि या तो वो रामायण को अच्छे से नहीं समझा या फिर वो खिलजियों के बारे में अच्छे से जानकारी लेकर नहीं आया है। और उसके बाद अगर आप ऐसी जगह पर बैठ के गलत तथ्यों से या गलत फैक्ट से आप किसी चीज को डिफेंड करते हो तो वहां पर फैक्ट्स तो डिफेंड नहीं होते, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी नॉलेज के ऊपर सवाल उठने लगते हैं जो साफ-साफ समझ में आता है। साथ में इनके नाम में जो मुंतशिर लगा है उसका मतलब क्या होता है? ये फारसी में कोई शब्द है, आप अपने नाम में एक फारसी शब्द यूज करते हैं और उसके बाद जब आपको डिफेंड करने की बात आती, जब आपको हिंदू धर्म को डिफेंड करने की बात आती, तब अपने आप नाम के आगे शुक्ला लगा देते हैं। तो पहले तो आप स्पष्ट हो जाएं कि आपका क्या स्टैंड है, आप किस डायरेक्शन में शिफ्ट कर रहे हैं। क्या आपको मुगलों जैसा रावण दिखाना है, आपको खिलजियों जैसा रावण दिखाना है? तो आप रावण को समझे ही नहीं, रावण का कैरेक्टर, रावण के प्रवेश को या फिर रावण की जो अचीवमेंट्स है उसको नहीं समझे आप। पहले समझने की जरूरत है, होमवर्क करने की जरूरत है कि भारत में रावण को पूजा भी जाता है और भारत में तो अपनी जगह पूरे विश्व में अलग-अलग जगहों पर रावण की अलग-अलग मान्यता है। और अगर आप एक पिक्चर बनाते हैं जो कि पैन इंडिया है या फिर उसको आप पूरे देश में दिखाना चाहते हैं, पूरी दुनिया में दिखाना चाहते हैं, तो आपको सबकी भावनाओं का सम्मान करने की जरूरत है, सबकी रिलीजियस जो इमोशंस हैं, जो फीलिंग्स हैं, उनका आपको सम्मान करना पड़ेगा। आप इस तरीके से अपनी सिर्फ इकोनॉमिक रोटियां सेकने के लिए या फिर अपनी पिक्चर चलाने के लिए आप इस तरीके की बातें करके निकल जाएंगे तो इससे आप कहीं ना कहीं अपने लिए भविष्य के दरवाजे बंद कर रहे हैं। Thank you.